ये हमारे पास जो है क्वेश्चन है उसमें लिखा हुआ हुआ है कि m plus N उसका वैल्यू है वो क्या है। फॉर एग्जांपल x है, हमें पता नहीं है, ठीक है। तो अब इसको करते हैं इक्वेशन वन और इसको करते हैं हम इक्वेशन टू। तो हमें m plus N की वैल्यू मालूम करने के लिए पहले तो हमें पता होना चाहिए कि m की वैल्यू क्या है और n की वैल्यू क्या है। तो इसलिए हमें ये दो इक्वेशन में से किसी एक को या न, या m को हमें मतलब कट करना चाहिए, फिर n का वैल्यू पता करने के बाद उसमें पुट करेंगे, या n cut करना चाहिए। तो इसलिए हमें लाजमी है कि इसका जो टू है मल्टीप्लाइड है बाय m से, तो वो टू जो है ये पूरे इक्वेशन से हमें मल्टीप्लाई करना होगा। तो हम क्या करेंगे, टू अगर इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो टू एम हो जाएगा और माइनस का सेम माइनस, टू एन से करेंगे तो टू एन हो जाएगा। फिर उसके बाद इक्वल इक्वल सेम निशानी, और उसके बाद टू अगर फाइव से करेंगे तो टू पर five, two into five is equal to ten, ठीक है। उसके बाद ये इक्वेशन जो इसका जो क्वेश्चन है आ, वो जो एक है वो इससे हम मल्टीप्लाई करेंगे। अगर इससे करेंगे तो इसमें कोई मतलब फ़र्क नहीं आएगा, तो ये सेम ही रहेगा, इसलिए two m plus three n और फिफ्टीन सेम। अब हमें अगर माइनस करने करें तो माइनस करने के लिए रूल है mathematics की, जहाँ पॉजिटिव होता है वहाँ माइनस कर लेते हैं, जहाँ माइनस होता है वहाँ पॉजिटिव कर देते हैं। यहाँ भी माइनस होगा और यहाँ भी माइनस। अब टू एम पॉजिटिव का टू एम माइनस का ये हो गया कट, ठीक है। उसके बाद माइनस टू एम एन और माइनस थ्री एन ये हो जाएंगे माइनस के फाइव एन, ठीक है। उसके बाद ये प्लस के टेन है, ये माइनस के पंद्रह है, ये अब जवाब आएगा इसका माइनस के पाँच बचेंगे। अब यहाँ पे माइनस माइनस तो कट हो जाएंगे, ठीक है। उसके बाद ये है कि ये फाइव यहाँ से मल्टीप्लाई हो रहा है एन से, तो इस तरफ जाएगा तो ये डिवाइड हो जाएगा, तो ये n is equal to five पर five is equal to answer आएगा एक। तो एन का वैल्यू अब हमें मिल गया एक, ठीक है। अब एन का वैल्यू हम यहाँ से किसी भी इक्वेशन में पुट करेंगे तो हमें एम का वैल्यू मालूम हो जाएगा। वन में करें आपकी मर्ज़ी, टू में करें आपकी मर्ज़ी, ठीक है। तो अब हम put value of n equation अगर वन में कर लेते हैं तो इक्वेशन क्या है, एम माइनस एन। अगर एम एन का वैल्यू हमें मिल गया है तो एन की जगह हम क्या रख लेते हैं, वन, और is equal to five same. अगर अब ये ए, ए वन जो है ये माइनस हो रहा है, इस तरफ अगर इक्वल के जाएगा तो वहाँ प्लस हो जाएगा, तो m is equal to five plus one, तो एम का वैल्यू आ गया हमारे पास सिक्स, ठीक है। अब हमें वैल्यू मिल गया है, एम का सिक्स है, एन का वन है, और हमें क्या मिला हुआ था, एम प्लस एन एक्स, मतलब एक्स कोई वैल्यू हमें पता नहीं है। अब एम का वैल्यू क्या मिला है हमें, छः, और एन का वैल्यू क्या मिला है हमें, एन का वन। अब छः और एक कितने हुए, सात, मतलब एक्स कितने, एक्स का वैल्यू क्या है, सात। अब हमारा जो आंसर है वो सात है, ठीक है। Thank you.
सेकंड क्वेश्चन है, सॉरी, उसमें है which of the following is greatest, मतलब नीचे जो चार ऑप्शन दिए हुए हैं उसमें सबसे मतलब बड़ा कौन सा वाला है जिसका वैल्यू सबसे ज़्यादा बड़ा है। अब यह है कि mathematics का रूल है, आ, ये तो है न्यूमरेटर और ये है डिनोमिनेटर, ठीक है। अब रूल ऐसा ऐसा होता है कि जो mathematics में जो न्यूमरेटर होता है वो अगर बड़ा होता है बनस्बत किससे, डिनोमिनेटर से, तो वो जो वैल्यू आता है उसका वो बड़ा ही आता है। जैसे कि हिसाब लगाएं हम, अगर ये चार है, अगर यहाँ पर भी चार है, इसका भी अगर डिनोमिनेटर वन देते हैं तो ये हो गया फॉर एग्जांपल चार, ठीक है। और इसका अगर डिनोमिनेटर टू करते हैं तो इसका जवाब आएगा टू। अब फोर बड़ा है क्योंकि इसका क्या है, डिनोमिनेटर छोटा है, और इसका डिनोमिनेटर थोड़ा सा बड़ा है इससे, तो ये मतलब वैल्यू इसका कम आ गया। तो इस हिसाब से हम देखेंगे जो डिनोमिनेटर छोटा है, ठीक है, वो वैल्यू ज़ाहिरन बढ़ाएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर थोड़ा पॉइंट्स का मसला है। पॉइंट्स का इस तरह मसला है कि यहाँ आप देखें पॉइंट के बाद एक दो तीन चार ज़ीरोज़ हैं, फिर थ्री है, ठीक है। और यहाँ पॉइंट के बाद तीन ज़ीरोज़ हैं, ठीक है। मतलब ये वैल्यू छोटा है और ये वैल्यू इससे इससे डिनोमिनेटर बड़ा है, ठीक है। इसका जो वैल्यू आएगा वो समथिंग कुछ भी है, आप डिवाइड कर लें आपको पता लग जाएगा, ठीक है। मतलब पॉइंट्स में ही कुछ आएगा, I think के इसका वैल्यूज़ आएगा zero point four zero four इस तरह ही कुछ आएगा, ठीक है। और उसके बाद इसको अगर करेंगे हम तो यहाँ पर तीन ज़ीरोज़ के बाद एट है, यहाँ पर टू ज़ीरोज़, मतलब बात सेम हो गई, तकरीबन बात सेम हो गई। यहाँ फोर ज़ीरो के बाद यहाँ तीन ज़ीरो हैं, यहाँ तीन ज़ीरो हैं तो यहाँ टू ज़ीरो हैं, मतलब ऊपर वाला जो है एक ज़ीरो ज़्यादा है तो मतलब ऊपर वाला जो है वो वैल्यू थोड़ा कम है। इसमें भी सेम सिस्टम है, इसमें भी सेम सिस्टम है। आ, बाकी जो है इसका न्यूमरेटर थोड़ा सा बड़ा है इससे और ये डिनोमिनेटर छोटा है, तो इसका वैल्यू तकरीबन आएगा ज़ीरो पॉइंट वन या इस तरह कुछ सिक्स या इस तरह कुछ आएगा, ठीक है। मतलब इससे इसका वैल्यू बड़ा है। उसके बाद है अब यहाँ देखें ये बड़ा है, ये वाला छोटा है, क्योंकि यहाँ पॉइंट के बाद टू ज़ीरोज़ हैं, यहाँ पॉइंट के बाद तीन ज़ीरोज़ हैं। अब ये बड़ा है ये छोटा है, तो ज़ाहिर है ये सबसे जो है इसका वैल्यू सबसे ज़्यादा ग्रेटेस्ट होगा। ये इक्वल है, यहाँ पे टू ज़ीरो, यहाँ पे टू ज़ीरो हैं, इसका वैल्यू तकरीबन यही कुछ आएगा वन पॉइंट समथिंग कुछ कुछ ना कुछ आएगा, मगर इसका वन से ज़्यादा कुछ आएगा वैल्यूज़, टू आए या थ्री आए, थ्री I think three या फोर है, कुछ इस तरह है, ठीक है। तो इसलिए हम इसको ग्रेटेस्ट कहेंगे। Thank you.
ये फाइव नंबर बिल्कुल इजी है, ये उसी तरह है जो पहले वाला क्वेश्चन था। अब p plus two q is equal to fourteen, three p plus q is equal to twelve दे रहा है हमें। अब पूछ रहा है कि पी का वैल्यू क्या है, ठीक है। अब पी का वैल्यू मालूम करने के लिए पी हमसे पूछ रहा है, ठीक है। अब पी का वैल्यू मालूम करने, करने के लिए हमें क्या करना होगा, जो क्यू को ख़त्म करना चाहिए तभी हमें पी का वैल्यू को पता चलेगा। अब क्यू को ख़त्म करने के लिए क्यू के जो क्वेश्चन हैं, मिसाल टू क्यू है ऊपर पहले वाले क्वेश्चन में और नीचे जो है उसके साथ वन मल्टीप्लाइड है, ठीक है, वन समझा जाता है। अब नीचे वाले क्यू का जो वन है वो ऊपर वाले पूरे क्वेश्चन में मल्टीप्लाई करेंगे और ऊपर वाले का जो टू है वो नीचे वाले में मल्टीप्लाई करेंगे। अब नीचे वाले क्यू का जो वन है वो पूरे ऊपर वाले में करेंगे तो उसमें कोई तब्दीली नहीं आएगी, वो p plus two q same उसी तरह चौदह आएगा। और ऊपर वाले टू क्यू का टू अगर यहाँ मल्टीप्लाई करेंगे या अगर थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा हमारा सिक्स पी, और यहाँ पे क्यू था पहले खाली तो अब आ जाएगा टू क्यू, और यहाँ से ट्वेल्व था तो अगर टू मल्टीप्लाई करेंगे तो चौबीस आ जाएगा। अब अगर माइनस करना है तो हमें जो पॉजिटिव जहाँ प्लस है वहाँ माइनस लगा देंगे, ठीक है। अब क्यू क्यू ख़त्म हो गया। अब यहाँ पे जो है ये प्लस का है ये माइनस का है, तो यहाँ माइनस फाइव पी बचेंगे और यहाँ पे बचेंगे माइनस टेन, ठीक है। माइनस माइनस ख़त्म हो गया। बाकी अगर यहाँ पे मल्टीप्लाई हो रहा है फाइव तो वहाँ जाके डिवाइड करेगा तो पी का वैल्यू टू आ जाएगा, बिल्कुल। अब वीडियो ज़्यादा लॉन्ग बन रही थी तो मैंने सोचा पहले इसको सॉल्व कर दूँ उसके बाद वीडियो बनाऊँ। अब ये है क्वेश्चन में है zero point zero nine divide by zero point zero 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 three. अब इसका जो वैल्यू है वो क्या आएगा। अब शॉर्टकट में अगर आप पेपर में करें तो सिंपल है। अब पहले देखें कि हम अगर इसको नौ बनाएं तो मतलब पॉइंट के बाद टोटल कितने डिजिट हैं। अब देखें एक तो ज़ीरो है, दूसरा नौ है, टोटल दो डिजिट हैं, ठीक है। और यहाँ अगर देखें तो टोटल एक दो तीन चार हैं, ठीक है। पहले तो मैंने ऐसा किया है कि इसको पूरा नौ कर दूं तो यहाँ पर अगर पॉइंट को मैंने शिफ्ट कर दिया दो डिजिट इस तरफ राइट साइड, तो यहाँ से भी लाजमी है तो हम दो ही डिजिट इस तरफ करेंगे। तो इसके बाद मैं इसको लेके आया यहाँ से यहाँ पे, मतलब अब क्या बना हमारे पास, बना नौ पर ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो यानी ये ज़ीरो थ्री ज़ीरो थ्री ये बन गया, ठीक है। अब ऐसा है कि यहाँ फिर भी पॉइंट ज़ीरो थ्री आ रहा है, तो इसको भी थ्री बनाने के लिए हमें पता होना चाहिए अगर पॉइंट को यहाँ शिफ्ट करेंगे, यहाँ लेकर आएंगे तो मतलब बीच में कितने डिजिट हैं, एक दो। तो लाजमी है अगर इसको यहाँ शिफ्ट करेंगे तो ऊपर कोई मतलब शिफ्ट करने जैसा नहीं है तो ऊपर दो ज़ीरोज़ हमें देने पड़ेंगे। तो मैंने कर दिया यहाँ पे नौ सौ। अब नौ सौ पर हो गया थ्री। अब अगर डिवाइड करें एक तीन पर आ, तीन यहाँ आएगा, ठीक है। अब जवाब है तीन सौ इसका। Thank you. बड़ी।
अब यहाँ पे कह रहा है कि इस क्वाड्रिलेटरल का जो पैरामीटर है वो क्या होगा। अब पैरामीटर का जो फार्मूला है mathematics हिसाब से, उससे होगा length plus length plus width plus width, ठीक है, उसका आएगा पैरामीटर। अब इसकी जो लेंथ हैं या विड्थ हैं जो भी हैं वो उसका हम क्या करेंगे, सम करेंगे, जो जवाब आएगा वो हमारा पैरामीटर है, ठीक है। अब यहाँ पर 200 है या 300 है, ये हो गया, ये, ये है इसका लेंथ, ठीक है, ये भी लेंथ है, अब ये भी लेंथ है, ठीक है। अब इसका लेंथ है 300 और यहाँ लेंथ है इसका वन एटी, ठीक है। और फिर इसका जो विड्थ है वो प्लस वन सिक्सटी और फिर विड्थ है सॉरी 200। अब इसका जो होगा ये three four four hundred eighty, five hundred मतलब six hundred forty, six hundred forty seven, eight hundred forty. अब इसका जो टोटल पैरामीटर आएगा eight hundred forty is equal to, ये बिल्कुल सिंपल है, इसमें कोई डिफिकल्ट नहीं, ये तो बिल्कुल ही सिंपल है, ठीक है। अब जिस तरह कह रहा है कि C into D is equal to C minus D upon C है, ठीक है। फिर उसके बाद हमें ट्वेल्व इंटू थ्री दे रहा है, मतलब सेम सी इंटू डी। जिस तरह सी इंटू डी का इसने किया है, हम ट्वेल्व इंटू थ्री का इसी तरह करेंगे। ट्वेल्व सी की जगह मतलब ट्वेल्व है, डी की जगह मतलब थ्री है। तो अब यहाँ क्या करेंगे हम, ट्वेल्व माइनस डी मतलब ट्वेल्व सी माइनस डी मतलब ट्वेल्व माइनस थ्री और अपान में सी है मतलब अपान में ट्वेल्व, ठीक है। अब ट्वेल्व से थ्री जाएगा तो नौ आएगा और यहाँ पे ट्वेल्व अगर उनको सिंपलीफाई करेंगे एक तीन, तीन इंटू तीन नौ आ जाएगा और यहाँ पे हमें आ जाएगा चार। तो इसका वैल्यू जवाब है थ्री पर फोर, बिल्कुल सिंपल।